Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक clipper circuit के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम लोग इनके टाइप्स को भी समझेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, आपके डाउट जरूर क्लियर होंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे clipper circuit है क्या चीज़। तो ये एप्लीकेशन है डायोड का, यानी हमारे पीएन जंक्शन डायोड का एक तरीके से एप्लीकेशन है। अब देखिए clipper circuit आया क्यों, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। तो हमारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं वोल्टेज के लिए। अगर हम लार्ज एम्पलीट्यूड की वोल्टेज सप्लाई करते हैं किसी भी डिवाइस को अपने, मान लीजिए, तो क्या हो सकता है, वो डैमेज हो सकता है या फिर परमानेंटली डिस्ट्रॉय हो सकता है हमारा डिवाइस। तो इसीलिए हम यूज़ करते हैं clipper circuit का to protect the electronic device. Electronic devices को प्रोटेक्ट करने के लिए हम clipper circuit का यूज़ करते हैं। तो क्या, कैसे, कैसे ये प्रोटेक्ट करता है? बाय रिड्यूसिंग द वोल्टेज. देखिए लार्ज एम्पलीट्यूड की वोल्टेज है तो हम उसको स्मॉल एम्पलीट्यूड की वोल्टेज बनाते हैं या फिर रिड्यूस कर देते हैं। इस तरह से clipper circuit होता है जो क्या करता है, हमारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को प्रोटेक्ट करता है। अब चलिए इसकी डिफिनेशन को देखते हैं जल्दी से और इसको समझते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने डिफिनेशन लिखा है, उससे पहले मैं आपको समझा दूँ। देखिए मान ये हमारा क्या है, एसी सिग्नल है, ये हमारा एसी सिग्नल है। अब हमें क्या करना है, इसको हमें रिड्यूस करना है। ये देख सकते हैं आप, एसी सिग्नल है हमारा, और इसको रिड्यूस करके हमें किसी ना किसी डिवाइस को सप्लाई करना है। तो यहाँ पे देखिए, ये ऊपर वाला जो होता है उसको हम कहते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल, नीचे वाला जो होता है उसको हम कहते हैं निगेटिव हाफ साइकिल, क्योंकि ऊपर की तरफ है पॉजिटिव, ये नीचे की तरफ है निगेटिव। तो हमें क्या चाहिए, हमें केवल निगेटिव हाफ साइकिल चाहिए, किसी भी डिवाइस को देना है। तो हम क्या करेंगे, clipper का यूज़ करेंगे। तो clipper क्या करेगा, ये पॉजिटिव हाफ साइकिल को क्या कर देगा, डिस्कनेक्ट कर देगा और केवल निगेटिव हाफ साइकिल हमको मिल जाएगा और हमारी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये इनपुट है, ये आउटपुट है। तो clipper क्या करता है, डिस्कनेक्ट कर देता है कुछ पार्ट को, कुछ हमारे इनपुट पार्ट को डिस्कनेक्ट कर देता है। अब वो पॉजिटिव को भी कर सकता है, निगेटिव को भी डिस्कनेक्ट कर सकता है, या फिर पॉजिटिव या निगेटिव के कुछ पोर्शंस को डिस्कनेक्ट कर सकता है। तो ये काम करता है clipper. क्लिप का मतलब होता है डिस्कनेक्ट करना। तो यहाँ पे आप डिफिनेशन देखिए और अच्छे से समझिए। A clipper is a device that removes either the positive half और निगेटिव हाफ। जैसे आप कह सकते हैं टॉप हाफ ऊपर की तरफ और निगेटिव हाफ बॉटम हाफ नीचे की तरफ, और बोथ पॉजिटिव एंड निगेटिव, या फिर दोनों पॉजिटिव और निगेटिव को भी रिड्यूस कर सकते हैं हम, of the input AC signal. Input signal यानी इनपुट जो हमारा एसी सिग्नल है। In some cases a clipper removes a small portion of the positive half cycle और नेगेटिव हाफ साइकिल। अब देखिए ये, ये क्या हुआ, इसका मतलब ये है कि ये देखिए कुछ केसेस में क्या करता है, ये कुछ पोर्शन को ही रिमूव करता है। यहाँ पे देखिए पूरा पॉजिटिव हाफ साइकिल ही गायब हो गया, यहाँ पे पॉजिटिव का कुछ पोर्शन को रिमूव कर दिया है, बाकी थोड़ा सा पोर्शन है, थोड़ा सा पोर्शन है। तो ये काम भी clipper circuit हमारा करता है, इसीलिए तो clipper circuit बहुत सारे टाइप के होते हैं। तो ये आपने समझा कि कुछ केसेस में ये थोड़ा सा रिमूव करता है, स्मॉल पोर्शन रिमूव करता है ये। अब देखिए note, a clipper does not distort the remaining part of the waveform. जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, पॉजिटिव वाला रिमूव हो गया, तो निगेटिव वाला क्या है वैसे का वैसा ही रहेगा, उसमें कोई डिस्टॉर्शन नहीं आएगा, वो वैसा का वैसा ही रहेगा, रिमेनिंग पार्ट वैसा का वैसा ही रहेगा। ये है इसका मतलब नोट का।
यहाँ पे आप एक बार फिर से देख लें, ये है नोट का मतलब। तो ये आपने समझा clipper circuit का डेफिनेशन। अब मैं आपको सबसे इजी एग्जांपल बता दूँ clipper circuit का, तो वो होता है हाफ वेव रेक्टिफायर। डायोड ऐसे हाफ वेव रेक्टिफायर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डायोड, और यहाँ पे हम इनपुट एसी सोर्स दे रहे हैं। इस तरीके से कुछ सिग्नल हम देंगे इसको, और हम इस तरीके से सिग्नल चाहते हैं। तो कैसे, चलिए इसके प्रोसेस को समझते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये डायोड लगा हुआ है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और यहाँ से हम आउटपुट कलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम इनपुट दे रहे हैं, यहाँ पे हम आउटपुट मेजर करेंगे। तो देखिए ये एसी सोर्स है, तो यहाँ पे क्या होगा, कुछ पॉजिटिव कुछ देर के लिए यहाँ, कुछ देर के लिए यहाँ, फिर ये निगेटिव बनेगा, ये पॉजिटिव बनेगा। एसी सोर्स की आप जानते हैं पोलैरिटी चेंज होती रहती है, कभी ये पॉजिटिव कभी ये निगेटिव, कभी ये निगेटिव कभी ये पॉजिटिव। तो ड्यूरिंग पॉजिटिव हाफ साइकिल क्या होगा, ये देखिए पहले हमने जब पॉजिटिव हाफ साइकिल दिया इनपुट में, इनपुट में पॉजिटिव दिया तब क्या होगा, ये पॉजिटिव है ये निगेटिव, तब क्या होगा। तो ये देखिए ये हमारा है पी टाइप और ये हमारा एन टाइप। तो यहाँ पे एन को हम प्लस से दे रहे हैं और पी को माइनस से दे रहे हैं। तो जब एन पॉजिटिव होता है और पी निगेटिव होता है तो उसको हम कहते हैं रिवर्स बायस। क्या कहते हैं, रिवर्स बायस। तो रिवर्स बायस में जो होगा वो करंट नहीं फ्लो होगा आपका। तो इसीलिए ये देख सकते हैं आप, ये पॉजिटिव इनपुट आपने दिया इस तरीके से पॉजिटिव हाफ साइकिल में, तो ये गायब हो गया क्योंकि इसमें करंट नहीं फ्लो होगा, क्योंकि एन वाला प्लस से कनेक्ट है, पी वाला माइनस से कनेक्ट है। ये आपने समझा। अब देखिए निगेटिव हाफ साइकिल में क्या होगा, जब इनपुट आपका निगेटिव हाफ साइकिल में जाएगा तो आउटपुट पे क्या फर्क पड़ेगा, तो ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा और ये आपका निगेटिव हो जाएगा। तब देखिए क्या होता है, तब एन निगेटिव से पी पॉजिटिव से कनेक्ट है, तब यहाँ पे करंट फ्लो होगा, तब यहाँ पे करंट फ्लो होगा और हम आउटपुट पे कुछ ना कुछ करंट मेजर करेंगे, क्योंकि हमारा पी पॉजिटिव और एन निगेटिव से कनेक्ट है, जिसको हम लोग फॉरवर्ड बायस कहते हैं। तो हमें यहाँ पे निगेटिव हाफ साइकिल पे आउटपुट भी हमको मिलेगा, फिर ये फॉरवर्ड में हो जाएगा, फिर ये रिवर्स में हो जाएगा तो हमें आउटपुट नहीं मिलेगा, फिर ये फॉरवर्ड, तो ऐसे हमें मिलेगा। तो ये आप कह सकते हैं इसको हाफ वेव रेक्टिफायर, ये देख सकते हैं ये हाफ वेव रेक्टिफायर ही तो है। तो हाफ वेव रेक्टिफायर जो है वो एक तरीके से clipper circuit का एग्जाम्पल है, क्योंकि ये क्लिप कर देता है। अगर आप इस डायोड को घुमा दें, मतलब कि पी वाला इधर कर दें, एन वाला इधर कर दें, तो क्या हो जाएगा, ये ऊपर की तरफ आ जाएगा इस तरीके से। तो ये क्या करेगा, पॉजिटिव हाफ साइकिल रहेगा, निगेटिव हाफ साइकिल कट जाएगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा। कैसे, जब डायोड को आप पलट देंगे तो पी वाला इधर हो जाएगा, एन वाला इधर। I hope ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप डायोड के बारे में अच्छे से नहीं जानते तो उसकी वीडियो भी चेक कर सकते हैं। तो ये आपने यहाँ पे समझा। अब चलिए आगे हम लोग इसके टाइप्स को डिस्कस करते हैं कि कितने टाइप के होते हैं clipper circuit. तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ clipper circuit. तो on the basis of clipped wave form, wave form के क्लिप्ड होने के बेसिस पे दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव clipper और निगेटिव clipper. तो ये देख सकते हैं आप, ये वाला जो है, यानी कि ये वाला जो एन पी, तो ये वाला जो है हमारा पॉजिटिव clipper है, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव वाला गायब हो रहा है, ये पॉजिटिव वाला क्या हो रहा है, गायब हो रहा है। तो ये हमारा जो होगा ये होगा पॉजिटिव clipper.
पॉजिटिव clipper. अगर आपका पॉजिटिव वेव फॉर्म गायब हो रहा है तो उसको हम कहेंगे पॉजिटिव clipper, और अगर निगेटिव वेव फॉर्म गायब हो रहा है इस केस में तो हम उसको कहेंगे निगेटिव clipper. क्या कहेंगे? निगेटिव clipper. तो ये आपने समझा दोनों को, पॉजिटिव clipper और निगेटिव clipper. अब देखिए on the basis of position of diode in the circuit, यानी कि डायोड के पोजीशन के हिसाब से कितने तरीके के होते हैं clipper. तो ये दो तरह के होते हैं बेसिकली, series clipper और parallel clipper. Series clipper क्या होता है इसको आप समझिए। देखिए series clipper में क्या होता है कि जो हमारा डायोड होता है वो लोड रेजिस्टेंस के सीरीज में कनेक्ट होता है। ये देख सकते हैं आप, सीरीज में कनेक्ट है डायोड, तो उसको हम कहते हैं series clipper. अब ये बहुत ही सिंपल series clipper है, इसको हम लोग ये हाफ वेव रेक्टिफायर भी कह सकते हैं, देख सकते हैं बिल्कुल सेम है। तो ये आपका हाफ वेव रेक्टिफायर की तरह भी काम करेगा। अब series clipper के भी काफ़ी सारे टाइप होते हैं। ये वाला जो होगा, ये वाला जो हमारा series clipper होगा वो बिल्कुल यही है, सेम टू सेम। तो ये हमारा कह सकते हैं सीरीज पॉजिटिव series clipper या फिर सीरीज पॉजिटिव clipper. यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है टाइप, आप देख सकते हैं सीरीज पॉजिटिव clipper. तो ये वाला जो हो गया हमारा क्या हो जाएगा, सीरीज पॉजिटिव clipper, क्योंकि ये हमारा पॉजिटिव वेव फॉर्म को गायब करेगा। जब आप यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ, don't worry. यहाँ पे देखिए जब आप सिग्नल देंगे तो ये वाला क्या है, ये वाला हमारा मान लीजिए ये प्लस में है, ये माइनस में, पहले साइकिल की तरफ जब ये पहला हम आउटपुट दे रहे हैं ये पॉजिटिव हाफ साइकिल में, तो ये क्या होगा हमारा, ये एन वाला जो है ये हमारा प्लस से कनेक्ट है और पी वाला माइनस से कनेक्ट है, तो करंट नहीं फ्लो होगा, तो यहाँ पे गायब हो जाएगा। फिर निगेटिव जब ये हो जाएगा, जब ये पोलैरिटी चेंज होगा, तब क्या होगा, करंट फ्लो होगा इजीली, तब ये आपका इस तरह से आ जाएगा, यानी पॉजिटिव वाला गायब हो गया। तो इसीलिए हम इसको कहेंगे सीरीज पॉजिटिव clipper. क्या कहेंगे, सीरीज पॉजिटिव clipper. और जब आप इस डायोड को घुमा देंगे, यानी पी उधर कर देंगे, एन इधर कर देंगे, तब क्या होगा, तब ये कहलाएगा सीरीज नेगेटिव clipper, क्योंकि तब इसका प्रॉपर्टी हो जाएगा चेंज। तो इस तरीके से आपने यहाँ पे दो टाइप का डायोड और समझ लिया, सीरीज पॉजिटिव clipper और सीरीज नेगेटिव clipper. देखिए जब इसको आप इस तरफ घुमा देंगे तो प्रॉपर्टी पूरी चेंज हो जाएगी, तब ऊपर की तरफ वेव फॉर्म रहेगा, नीचे वाला गायब हो जाएगा, जस्ट लाइक this ये। तो यहाँ पे आपने समझा दो तरीके के। अब देखिए हम लोग समझने वाले हैं parallel clipper, सीरीज समझ चुके हैं, अब समझते हैं parallel clipper. तो parallel clipper में क्या होता है कि हम लोग आउटपुट जो होता है वो डायोड के अक्रॉस मेजर करते हैं। यहाँ पे डायोड के अक्रॉस नहीं मेजर कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस हम लोग क्या कर रहे हैं, आउटपुट मेजर कर रहे हैं। और अगर हम डायोड के अक्रॉस आउटपुट को मेजर करें तो हम उसको कहते हैं parallel clipper. इसका दूसरा नाम होता है शंट clipper, ये इसका दूसरा नाम होता है ये। अब देखिए इसमें क्या होता है प्रोसेस, इसके प्रोसेस को भी मैं डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि ये आपका हो जाएगा parallel पॉजिटिव clipper, इसमें भी दो टाइप के होंगे, पैरेलल पॉजिटिव clipper और पैरेलल नेगेटिव clipper. ये दो टाइप के इसमें भी होंगे, पैरेलल पॉजिटिव और पैरेलल नेगेटिव clipper.
फिर उसके बाद हम लोग और टाइप्स को डिस्कस करेंगे। ये आपने समझा कि सीरीज़ और पैरेलल क्या होते हैं। अब हम लोग इनमें क्या करेंगे, बायसिंग कर देंगे। क्यों बायसिंग करेंगे? देखिए हम क्या करते हैं, जब सीरीज़ पैरेलल का यूज़ करते हैं तो हमें क्या करते हैं, हमें क्या मिलता है, या तो पॉजिटिव मिलेगा या तो निगेटिव मिलेगा। लेकिन जब हम इसमें बायसिंग कर देंगे, मतलब हम यहाँ पे बैटरी अगर इंट्रोड्यूस करा दें किसी तरह से, मान लीजिए यहाँ पे कहीं बैटरी हम लगा दें बीच में, तो क्या होगा, तो हमें कुछ ना कुछ सिग्नल इधर भी मिलेगा, रिड्यूस सिग्नल कुछ ना कुछ इधर भी मिलेगा। कब? जब हम बैटरी लगा देंगे, तो यानी कि बायसिंग कर दें तो, तो उसके टाइप को भी समझ लेते हैं। फिर उसके बाद मैं डिटेल में वीडियो सबकी बनाऊंगा अलग-अलग, सीरीज़ की, पैरेलल की। यहाँ पे हम लोग केवल टाइप्स को समझ रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग समझते हैं, जब हम लोग लगाएंगे बैटरी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपल आपने समझा केस। अब series positive clipper with positive bias, यानी आप बैटरी भी लगा रहे हैं, तो जब आप बैटरी भी लगा देंगे तो उसके टाइप्स, उसके हिसाब से भी दो टाइप के हो जाएंगे, series positive clipper with positive. अब बैटरी क्यों लगाते हैं? बैटरी हम लगाते हैं कि हमें कुछ ना कुछ सिग्नल इधर भी मिल जाए या कुछ ना कुछ सिग्नल इधर भी मिल जाए, इसलिए हम लगाते हैं। अब इसके बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा आपको। तो यहाँ पे देखिए series positive clipper with positive bias, मतलब कि पॉजिटिव आप दे रहे हैं यहाँ पे प्लस एंड माइनस, ये पी वाले को पॉजिटिव, एन वाले को निगेटिव आप दे रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे पॉजिटिव बायस। और अगर आप बैटरी को चेंज कर दें, इधर निगेटिव कर दें, इधर पॉजिटिव कर दें, तो यहाँ पे हो जाएगा निगेटिव बायस। तो दो टाइप के ये भी हो गए आपके, series positive clipper with positive bias, series positive clipper with negative bias. फिर आप समझिए सीरीज, इसको मैं बता चुका हूँ आपको, series positive clipper with negative bias, तो ये दोनों आप तो समझ ही गए। अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे कि आप क्या करेंगे, डायोड को रिवर्स करते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा series negative clipper with positive bias. यहाँ पे इस डायोड को रिवर्स करते हैं तो हो जाएगा series negative clipper with negative bias. तो ये टाइप को आप समझ चुके हैं। अब चलिए हम लोग पैरेलल में भी समझ लेते हैं। जब हम लोग बायसिंग करते हैं पैरेलल में, तो पैरेलल में भी जब आप बैटरी लगा देंगे तब क्या होगा, तो उसमें भी दो टाइप के होंगे, parallel positive clipper with positive bias and parallel positive clipper with negative bias. फिर अगर आप डायोड को घुमा देंगे तो यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा, डायोड को घुमा देंगे तो यहाँ पे भी नेगेटिव हो जाएगा। बहुत ही सिंपल केस है। अब हमारा लास्ट जो बचा है उसको हम कहते हैं dual clipper, उसको भी आप देख लीजिए। यहाँ पे दो डायोड का यूज़ करते हैं, एक फॉरवर्ड में एक रिवर्स में होता है साइमल्टेनियसली, तो ये आपका है dual clipper. तो इस वीडियो में इतना रखते हैं। I hope ये सब आपको इंट्रोडक्शन समझ में आया होगा clipper का। आगे की वीडियोस में हम लोग हर टाइप को डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.